कोई पिकअप ट्रक खरीदने की सोच रहे हो तो थोड़ा सा रुक जाओ, क्योंकि साल 2024 pickup trucks की मार्केट को एक नई ऊंचाइयों पे लेकर के जाएगा और ऐसे बेहतरीन पिकअप्स हमें इंडियन मार्केट में देखने को मिलेंगे कि खरीदने वाले के पास काफी बेहतरीन और काफी सारे ऑप्शंस होने वाले हैं। अगर प्रेजेंट टाइम्स की बात की जाए तो इंडिया में टाटा की इंट्रा सीरीज और अशोक लीलैंड की दो सीरीज को काफी ज्यादा पसंद किया जाता है और इन्हीं को देखते हुए महिंद्रा और आयशर भी अब सेम सेगमेंट में उतरने वाले हैं और साल 2024 में हमें महिंद्रा और आयशर के pickup trucks इंडियन मार्केट में देखने को मिलेंगे। कौन से pickup trucks बताऊंगा आज की इस वीडियो में, तो वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। नमस्कार, मेरा नाम है मोहम्मद बशीर और आप देख रहे हैं ट्रक जंक्शन। साल 2024 में हमें तीन बेहतरीन pickup trucks इंडियन मार्केट में देखने को मिलेंगे, जिसमें से एक तो ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, जो है अशोक लीलैंड का बड़ा दोस्त i5। Ashok Leyland का कहना है कि कोई मंजिल दूर नहीं, इसलिए ये ऐसे pickup trucks बनाता है जिसमें लंबे सफरों को भी आसानी से तय किया जा सके। और हाल ही में आए बड़ा दोस्त i5 में ऐसे ऐसे फीचर्स देखने को मिले हैं जिसकी वजह से ड्राइवर्स इस पिकअप की तरफ काफी ज्यादा अट्रैक्टेड होने वाले हैं। अगर इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात की जाए तो यहां पे हमको 1.5 लीटर्स का 3 सिलेंडर्स वाला डीजल इंजन देखने को मिलेगा, जो 1478 सीसी का है और प्रोड्यूस करता है 80 HP की पावर और 190 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। ये पिकअप काफी आसानी से 2125 किलोग्राम तक के वजन को उठा सकता है। साथ ही साथ इसका जो कैबिन है वो काफी ज्यादा स्पेशियस होने वाला है, जिसमें एक ड्राइवर और एक पैसेंजर काफी आसानी से बैठ सकता है। और इस पिकअप में वो सभी फीचर्स मिलेंगे जिनकी वजह से ड्राइविंग काफी ज्यादा आसान हो जाएगी। इस श्रेणी में अगर दूसरे नंबर पर बात की जाए तो बहुत जल्द हमें महिंद्रा की तरफ से काफी शानदार पिकअप इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाला है। इसकी सबसे खास बात यही होगी कि इसमें हमें वो सभी फीचर्स मिलने वाले हैं जिनके चलते ट्रक्स को चलाना आसान हो जाएगा और कोई भी ड्राइवर लंबे समय तक ट्रक्स को चला पाएगा। उसी के साथ साथ यहाँ पे हमें महिंद्रा का शानदार भरोसा भी मिलने वाला है, जिसके चलते महिंद्रा इंडिया में काफी सारे ट्रक्स हर महीने बेचता ही है। अगर इसके लुक की बात की जाए तो देखने में ही ये पिकअप काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग और मस्कुलर दिखाई देता है। साथ ही साथ इसके फ्रंट में जो ब्लैक कलर की ग्रिलिंग दी गई है उसकी वजह से इसका लुक और ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है। बहुत जल्दी ट्रक इंडियन मार्केट में आएगा और उसकी सभी स्पेसिफिकेशंस हम आपको बताएंगे। इस श्रेणी में तीसरे नंबर पे आयशर भी खड़ा है। अब जाहिर सी बात है, अगर अशोक लीलैंड, टाटा और महिंद्रा तीनों ही पिकअप्स की मार्केट में उतर रहे हैं तो आयशर कैसे पीछे रह सकता है। और हाल ही में आयशर की तरफ से भी हमें काफी शानदार पिकअप देखने को मिला है। आयशर के ट्रक्स की सबसे खास बात यह होती है कि इसमें काफी शानदार टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से जितने भी ट्रक्स होते हैं वो सबके सब फ्यूल एफिशिएंट हो जाते हैं। और अगर सूत्रों की मानी जाए तो आयशर ने सेम टेक्नोलॉजी अपने इस पिकअप में भी इस्तेमाल की है, जिसके चलते ये जो पिकअप है वो काफी ज्यादा फ्यूल एफिशिएंट होने वाला है। और इसमें कुछ ऐसे फीचर्स भी आएंगे जिसकी वजह से जो भी कस्टमर्स हैं वो इस ट्रक की तरफ ज्यादा अट्रैक्टेड होंगे। अब आयशर के ट्रक कब मार्केट में आएगा ये तो फ्यूचर में देखने वाली बात है, और कैसे कंपीट करेगा महिंद्रा और टाटा से ये तो आगे ही पता चलेगा। लेकिन एक बात तो साफ है कि 2024 के आखिर तक इंडिया में कुछ ऐसे बेहतरीन और शानदार pickup trucks हमें देखने को मिलेंगे कि इनकी मार्केट काफी ज्यादा कॉम्पिटिटिव होने वाली है। तो आपको क्या लगता है कि इनमें से कौन सा पिकअप सबसे आगे रहेगा, कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, ट्रक जंक्शन को सब्सक्राइब कर लें।